हेलो फ्रेंड्स आज हम लोग अलफाबेट से फर्म करेंगे आप लोग तो A to Z तक तो सीखे लिए हो तो आज हम लोग देखते हैं कि A से क्या क्या होता है जी हाँ सही जवाब एपल और क्या हाँ एड़ प्लेंट भी होता है तो आज हम लोग A से क्या बनाएंगे चलो देखते हैं तो वो आपके स्टोरीज और सपनों में आती है क्या आप बता सकते हैं वो कौन है वो हाँ सही जवाब वो है एड़ तो आए उसे A से बनाते हैं तो सबसे पहले हमें A लिखना है और उसका चेहरा बनाने के लिए यू लिखना है और उसके दो आँख और प्यारी सी स्माइल और उसके सुन्दर लंबे बाल दी तो आप इसका प्राउन तो आप इसके पांख बनाएंगे हम लोग तो अब इसके दो हाँख और एक हाँख में जादुई की चड़ी और अब इसका ब्यूटिपल ड्रेस आप इसके ड्रेस में कोई भी डिजाइन बना सकते हैं और इसके पैरों के लिए आप स्मॉल डी बना सकते हो तो देखा फ्रेंट्स एसे कितनी ब्यूटिफूल एंजल बन गई आप भी ऐसा घर में पन कर सकते हो तो आईए हम लोग स्मॉल डी से बनाते हैं तो हम लोग स्मॉल डी से क्या बना सकते हैं तो आपके घरों में चलती रहती है बहुत छोटी सी रहती है और उसे मीठा बहुत पसंद है जैसे की शक्र वो कौन है क्या बता सकते हैं जी हाँ एंट मतलब चीटी ता यह उसे स्मॉल डी से बनाते हैं तो हम लोगों को सबसे पहले ए लिखना है फिर इसी को थोड़ा ओ करना है फिर इसका लाश्ट का भी और फिर इसकी आंख और एक छोटी सी स्माइल और इसका एंटिना जैसे यह हम लोगों कारती है और इसके छोटे छोटे पैल देखिए हम लोगों की प्याड़ी सी स्मॉल सी चीटी तग्यार हो गई है और भी स्मॉल ए से आप इसे पढ़ते पढ़ते भी कर सकते हो और मुझे बताना कि आप लोग ने प्राय किया